नमस्कार दोस्तों, मेरे नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं उत्तराखंड हिंदी और सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपने और पार्टों को नहीं देखा हुआ है तो उन्हें भी आप लिस्ट में आकर स्पीड बढ़ाकर जरूर से देख लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है, बद्रीनाथ मंदिर पर डाक टिकट किस वर्ष जारी किया गया? तो बद्रीनाथ धाम दोस्तों चमोली में आप सभी को पता है चार धाम। तो आपको बताना है कि बद्रीनाथ धाम पर डाक टिकट किस वर्ष जारी किया गया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, 2003 में बद्रीनाथ धाम पर डाक टिकट जारी किया गया। वहीं अगर आएगा कि प्रश्न में, अगर एग्जाम में आएगा तो केदारनाथ धाम पर डाक टिकट कब जारी किया गया? तो 2001 में दोस्तों केदारनाथ धाम पर डाक टिकट जारी किया गया था। ये भी आपको याद रखना है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो बद्रीनाथ धाम पर 2003, 2006 में दोस्तों डाक टिकट जारी किया गया था। ये किया गया दोस्तों किस पर? रूपकुंड झील। रूपकुंड झील दोस्तों आपको बताया कि चमोली में है। रूपकुंड झील पर 2006 में डाक टिकट, केदारनाथ पर 2001, बद्रीनाथ मंदिर पर 2003। अगला प्रश्न है, कार्तिक स्वामी का मंदिर किस पर्वत पर स्थित है? अब दोस्तों सभी यहाँ पर पर्वत दिए हुए हैं, नीलकंठ, गढ़वाल क्यून चमोली में, नर नारायण पर्वत, नर नारायण पर्वत के बीच दोस्तों ये है बद्रीनाथ मंदिर, ये नहीं होगा। हेमकूट व मणिकूट, तो इसके बीच है दोस्तों कड़वाश्रम, कड़वाश्रम ये भी नहीं होगा। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्रौंच पर्वत। कार्तिक स्वामी मंदिर दोस्तों कहाँ है? रुद्रप्रयाग में है। तो किस पर्वत पर स्थित है दोस्तों? क्रौंच पर्वत पर स्थित है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल ही सही उत्तर। एग्जाम में दोस्तों ये प्रश्न आपको देखने को मिल सकता है। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। नीलकंठ पर्वत की दोस्तों आपको ऊंचाई कमेंट बॉक्स में बताना है, हालांकि अभी तक पूछी नहीं गई लेकिन आ सकती है एग्जाम में, क्योंकि गढ़वाल क्वीन इसे कहा जाता है। तो बताइएगा कमेंट बॉक्स में। अगला है, फेन कमल का वैज्ञानिक नाम है। अब दोस्तों जैसे ब्रह्म कमल का वैज्ञानिक नाम भी बुक में दिया हुआ है और फेन कमल का भी दिया हुआ है। अभी तक दोस्तों ब्रह्म कमल का तो कई बार आ चुका है, पर फेन कमल दोस्तों इसकी खास बात यह है कि जैसे ब्रह्म कमल होता है तो ये ब्रह्म कमल से भी ज़्यादा ऊंचाई पर ये पाया जाता है, यानी कि फेन कमल जो है सबसे अधिक ऊंचाई पर पाया जाता है। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों इसका वैज्ञानिक नाम हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सोसूरिया ग्रामीनिफोलिया। ये भी दोस्तों मिल जाएगा प्रश्न, याद रख लीजिएगा। फेन कमल का वैज्ञानिक नाम है सोसूरिया ग्रामीनिफोलिया। वहीं अगर ब्रह्म कमल <coughs> की बात करें दोस्तों, वहीं अगर ब्रह्म कमल की बात करें तो ब्रह्म कमल का दोस्तों जो वैज्ञानिक नाम है वह है सोसूरिया अबवेलेटा। तो वो भी आपको याद रखना है। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। ब्रह्म कमल पर दोस्तों डाक टिकट जारी किया गया था उन्नीस सौ बयासी में। अगला प्रश्न है, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य और मुगल सम्राट अकबर की भांति किस गढ़ नरेश का दरबार भी नवरत्नों से सुशोभित माना जाता है? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों फतेह शाह, फतेहपति शाह ने दोस्तों, फतेहपति शाह के दरबार में दोस्तों नवरत्न थे, ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। और गढ़वाल का अकबर भी इन्हें कहा जाता है, अकबर की भांति, तो गढ़वाल का अकबर भी इन्हें कहा जाता है। और गढ़वाल का शिवाजी भी फतेह शाह को ही कहा जाता है। इनके दरबार में भी नवरत्न थे, मतीराम भी थे, एक और भी थे। जैसे मतीराम ने दोस्तों इनके काल को, फतेह शाह के काल को गढ़वाल का स्वर्ण काल कहा है, ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। बलभद्र शाह ने दोस्तों सर्वप्रथम अपने नाम के आगे शाह लगाई, ये प्रश्न भी एग्जाम में आ चुका है, जैसे जो पीछे से शाह लगा हुआ है सबके में, तो ये शाह की उपाधि सबसे पहले किसने लगाई थी? तो बलभद्र शाह ने। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, किस चंद राजा ने जुआरियों पर कर लगाया? आपको बताना है किस चंद राजा ने जुआरियों पर, जो जुआ खेलते हैं जुआरियों पर कर लगाया। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों जगत चंद। जगत चंद ने जुआरियों पर कर लगाया। और जगत चंद के ही काल को दोस्तों कुमाऊं में चंद वंश का स्वर्ण काल कहा जाता है। जगत चंद की दोस्तों जो मृत्यु हुई थी वो हुई थी क्षय रोग से, ये भी आपको बिल्कुल याद रखना बन सकता है एग्जाम में। सोमचंद चंद वंश का संस्थापक, लकुली बीरवाली लक्ष्मीचंद सोलह सौ दो में बागनाथ मंदिर बागेश्वर का जीर्णोद्धार कराया था। कुमाऊं का ये तुगलक कहा जाता है, चंदवंश का तुगलक देवी चंद को। यहाँ पर उत्तर का दोस्तों ऑप्शन नंबर बी जगत चंद। अगला, चंद वंश के समय कुख्यात कारावास था, इसका सही उत्तर दोस्तों सिराकोट था। सिराकोट चंद वंश के समय कुख्यात कारागार जो था दोस्तों कारावास था सिराकोट। सिराकोट दोस्तों ये पिथौरागढ़ में है, जैसे अस्कोट, सिराकोट सब पिथौरागढ़ में दोस्तों। और सिराकोट के इस किले में दोस्तों दीपचंद जो चंदवंश के राजा थे उनको भी यहीं डाला गया था और यहीं उनकी भी मृत्यु हो गई थी। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में किस क्षेत्र में, उत्तराखंड के किस क्षेत्र में शीतोष्ण कटिबंधीय सदाबहार कोणधारी वन पाए जाते हैं? कोणधारी वनों का दोस्तों जो प्रमुख वृक्ष है वो है क्या? चीड़। चीड़ आपने देखा होगा ना, बहुत देखा होगा, जंगलों में बहुत होता है। तो चीड़ दोस्तों कोणधारी वन पाए जाते हैं। इसका सही उत्तर हो जाएगा शिवालिक नहीं होगा, दून भी नहीं होगा। इसका सही उत्तर दोस्तों लघु या मध्य हिमालयी क्षेत्र में शीतोष्ण कटिबंधीय सदाबहार कोणधारी वन पाए जाते हैं। तो ये हो जाएगा लघु व मध्य हिमालयी क्षेत्र में, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा पर्वत शिखर उत्तराखंड में स्थित नहीं है? बिल्कुल आसान है दोस्तों, बिल्कुल आसान है। देखिए नंगा पर्वत दोस्तों हमारे यहाँ नहीं है। बाकी बंदरपूंछ उत्तरकाशी, भागीरथी उत्तरकाशी अड़सठ छप्पन मीटर भागीरथी की ऊंचाई है, कामेट सतहत्तर छप्पन, चमोली। तो नंगा पर्वत दोस्तों नहीं होगा। नंगा पर्वत दोस्तों कहाँ है? जे एंड के में है। इसका क्षेत्र दोस्तों ऑप्शन नंबर डी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक आपको जरूर से करना है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड के शुष्क व शीतल क्षेत्रों में किस प्रकार की मृदा या मिट्टी पाई जाती है? उत्तराखंड के शुष्क व शीतल क्षेत्रों में लाल, क्वार्टज, दोमट या फिर पर्वतीय छिछली मृदा। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों पर्वतीय छिछली मृदा, ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
अगला प्रश्न है दोस्तों गोविंद घाट। गोविंद घाट दोस्तों चमोली में है और गोविंद घाट किन नदियों के संगम पर है? पहला ऑप्शन दोस्तों हट जाएगा, अलकनंदा और भागीरथी दोस्तों देवप्रयाग होगा, ये ऑप्शन नहीं है। इसका सही उत्तर दोस्तों अलकनंदा और लक्ष्मण गंगा, अलकनंदा और लक्ष्मण गंगा का संगम होता है दोस्तों गोविंद घाट में, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। लक्ष्मण गंगा दोस्तों ये हेमकुंड से निकलती है, इसका सही उत्तर जगह ऑप्शन नंबर सी। जबरदस्त क्वेश्चन एग्जाम बन सकता है, पूछा भी गया है पहले। अगला प्रश्न है सरस्वती नदी का उद्गम स्रोत है। अलकनंदा और सरस्वती दोस्तों केशव प्रयाग में इनका संगम होता है। देवरिया ताल दोस्तों रुद्रप्रयाग में है, नैनीताल आपको बताई है, खुरपा ताल नैनीताल में है। इसका सही उत्तर दोस्तों देवताल, सरस्वती नदी का उद्गम दोस्तों देवताल से होता है, देवताल दोस्तों चमोली में है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ये प्रश्न भी आपको परीक्षा वाणी में मिल जाएगा, बाकी और बुक में भी मिल जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला दोस्तों एक तरफ नदियां दी हुई हैं, एक तरफ जो स्थित नगर है वो यहाँ पर दिए हुए हैं, तो इन्हें मिलाना दोस्तों। सरयू नदी दोस्तों ये हो जाएगा बागेश्वर, सरयू नदी हो जाएगा बागेश्वर। भिलंगना नदी टिहरी, कतलिंग ग्लेशियर टिहरी। भागीरथी नदी दोस्तों उत्तरकाशी और काली नदी टनकपुर। तो ये किसी ऑप्शन में मिल जाएगा, बिल्कुल आसान है, कोई दिक्कत नहीं है। अगला प्रश्न है वनीकरण में वृद्धि करने व वनों की सुरक्षा प्रदान करने हेतु उत्तराखंड में इको टास्क फोर्स का गठन कब किया गया? तो इतना दोस्तों पूरी परिभाषा मत याद रखिए, सिंपल इतना याद रखिए कि इको टास्क फोर्स का गठन कब किया गया, सिंपल ही आपको इतना याद रखना है। इको टास्क फोर्स तो 2008-9, बस इतना याद रखना है। इको टास्क फोर्स 2008-9 में इसका गठन किया गया, इतना याद रखिए, एग्जाम में प्रश्न आएगा तो गलती नहीं होगी। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है निम्बर, इष्टगणदेव, ललित सुरदेव, सुलोलादित्य एवं भूदेव किस राजवंश के राजा थे? अब दोस्तों इतने दे दिए, इतने तो ये सभी चौदह राजाओं के नाम अभी गिना देते, लगभग कितने हो गए, इतने तो यहीं पर दिए। ये दोस्तों कार्तिकेयपुर राजवंश के, ये आपको बिल्कुल याद रखना है, कार्तिकेयपुर राजवंश के हैं। कार्तिकेयपुर राजवंश का दोस्तों जो संस्थापक था वो माना जाता है वासुदेव या बसंतदेव। तो इसका क्षेत्र का दोस्तों ऑप्शन नंबर बी कार्तिकेयपुर। अगला प्रश्न है दोस्तों, एक पुस्तक है जो कि कई बार एग्जाम में दोस्तों पूछी गई है, गढ़वाल एनिसेंट एंड मॉडर्न पुस्तक किसने लिखी है? जबरदस्त क्वेश्चन है, अगर आपको पहले से आता है तो रिवीजन आपका हो जाएगा। गढ़वाल एनिसेंट एंड मॉडर्न दोस्तों जो ये पुस्तक है इसका सही उत्तर दोस्तों पातीराम। इंग्लिश में दोस्तों लिखी गई है, उसे पढ़ने में इंग्लिश लग रहा है क्योंकि ये भी पूछा गया था कि किस भाषा में लिखी गई है, एक एग्जाम पूछ लिया गया था, तो अंग्रेजी है, जाहिर सी बात है। देखिए गढ़वाल एनिसेंट एंड मॉडर्न तो अंग्रेजी में है, तो ये भी एग्जाम में पूछा गया था कि किस भाषा में लिखी गई है, तो ये जगह पातीराम। अगला प्रसिद्ध पुस्तक मसूरी मेडले, ये प्रश्न दोस्तों आया था हाईकोर्ट क्लर्क में। मसूरी मेडले पुस्तक के लेखक दोस्तों ये हैं चंद्रप्रभा बत्वाल, चंडी प्रसाद भट्ट। देखिए ऑप्शन आप हटा सकते हैं। गणेश शैली, गणेश शैली दोस्तों मसूरी मेडले पुस्तक के लेखक हैं। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल ही सही उत्तर।
अगला प्रश्न दोस्तों, अब यहाँ से हिंदी के प्रश्न आगे हैं, अभी जीके के प्रश्न भी आने वाले हैं, तो बने रहेगा अंत तक। अगला, एक प्रत्यय लगाने से सप्ताह का रूप क्या होगा? अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, साप्ताहिक तो लिखा हुआ है, आपको शुद्ध लिखना है। देखिए साप्ताहिक लिखा है, साप्ताहिक लिखा है, ये तो साप्ताहिक ये भी मजा नहीं आया, साप्ताहिक ये भी नहीं, ये हो जाए दोस्तों साप्ताहिक, ऑप्शन नंबर बी। एक प्रत्यय इसमें लगा, सप्ताह में कौन सा प्रत्यय लगा है तो एक, ये भी आ सकता है कि साप्ताहिक में कौन सा प्रत्यय है तो एक है। प्रश्न कैसे भी पूछा जा सकता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है अंतर्मुखी का विलोम है। अब आपको बताना है अंतर्मुखी। देखिए अगर आपको माना ये नहीं भी आता है, ऑप्शन हटाइए। देखिए वाचाल, मुंह का वाचाल होता है, नहीं होगा। जगतमुखी, चतुर्मुखी तो कैसे हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा अंतर्मुखी और बहिर्मुखी, बिल्कुल आसान है, अंतर्मुखी बहिर्मुखी, अंतर्मुखी बहिर्मुखी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला है कौन सा अंधकार का पर्यायवाची नहीं है? अब दोस्तों एक क्वेश्चन राका वाला पूछा गया था और कनिष्ठ सहायक का रिजल्ट आने वाला है बहुत जल्दी, तो देखने वाली बात होगी कि आयोग ने क्या दो दो क्वेश्चन वैसे भी हर शिफ्ट में डिलीट बताए गए हैं, आयोग ने बताया अभी, तो देखने वाली बात होगी। कुछ क्वेश्चन जैसे राका, वैसे अब जब रिजल्ट आएगा दोस्तों, जब आंसर की आएगी तो उसमें मत बताऊंगा मैं, तो अभी फिलहाल इसको देखते हैं। राका का भी ये होता है तम अमावस्या अंधेरा या तिमिर। तो इनमें से दोस्तों बताना है कि अंधकार का कौन सा पर्यायवाची नहीं है। अंधेरा दोस्तों बिल्कुल है, अंधकार अंधेरा बिल्कुल सही है। तिमिर दोस्तों ये भी होता है, तिमिर का विलोम क्या होगा दोस्तों, आलोक होगा, है ना, तिमिर यानी अंधेरा, इसका आलोक उजाला। तम भी होगा दोस्तों, तम माना भी अंधेरा ही होता है, ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। इसके अलावा दोस्तों तमस, तमस दोस्तों ये भी अंधेरा होता है। इसके अलावा एक और नया आपके लिए स्याही, स्याही का मतलब भी दोस्तों क्या होता है, अंधेरा ही होता है। तो अमावस्या दोस्तों नहीं होगा, अब अमावस्या की रात अलग है, अंधेरा उसमें होता है, लेकिन अमावस्या दोस्तों अंधकार का पर्यायवाची नहीं होगा। अमावस्या पूर्णिमा ऐसा कोई लेना देना नहीं है। अगला प्रश्न है अनियमित के लिए उचित वाक्यांश चुनें। जबरदस्त क्वेश्चन दोस्तों, अनियमित हल्के में आपको नहीं लेना है, माना अगर एग्जाम में आता है तो बहुत से अभ्यर्थियों की हालत खराब हो जाएगी इस प्रश्न को देखकर। अनियमित के लिए उचित वाक्यांश चुनें। जिस पर नियंत्रण न हो, जिस पर कोई नियंत्रण ना हो दोस्तों उसे क्या कहेंगे, अनियंत्रित कहेंगे, ना कि अनियमित, ये होगा नहीं। अनियमित यानी कि जो नियमानुकूल न हो, देखिए इसमें भी नियमानुकूल है, यहाँ भी अनियमित है, तो ये हो जाए दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, जो नियमानुकूल ना हो दोस्तों उसे कहते हैं क्या, अनियमित। जिसके संबंध में कोई निर्णय ना हुआ हो तो उसे कहते हैं दोस्तों अनिर्णीत, अनिर्णीत दोस्तों इसे कहते हैं। जिसका निवारण न हो, निवारण न हो सकता हो, जिसका निवारण न हो सकता हो तो उसे कहते हैं अनिवार्य, जिसका निवारण नहीं हो सकता उसे अनिवार्य कहते हैं। इसका सही उत्तर दोस्तों अनियमित पूछा है, तो जो नियमानुकूल ना हो दोस्तों ये हो जाएगा अनियमित। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है निम्नलिखित वाक्य को सरल वाक्य में परिवर्तित कीजिए। तो इसका दोस्तों सरल वाक्य यहाँ पर बनाना है। उसने कहा कि मैं विदेशी हूँ।
ये दोस्तों कैसा वाक्य पहले? दोस्तों ये की आ गया ना, आंख बंद करके मिश्र वाक्य, ये मिश्र वाक्य है। उसने कहा कि मैं विदेशी हूँ, ये तो मिश्र वाक्य है। अब इसका कौन सा वाक्य बनाना है? सरल वाक्य बनाना है इसका। वह बोला कि वह विदेशी है, क्या ये होगा? उसने अपने आप को विदेशी बताया, हो सकता है क्या? उसने अपने आप को विदेशी बताया, उसने अपने आप को दिए हुए वाक्य में परिवर्तन संभव नहीं है, क्या आप ये करेंगे? या उसने अपने आप को विदेशी बताया। अब दोस्तों यहाँ पर दो ऑप्शन, उसने अपने आप को, उसने अपने आप को, दोस्तों ये दो ऑप्शन लगभग लगभग सेम हो गए हैं, तो ये दोस्तों दोनों उत्तर यहाँ पर सही हो जाएंगे और ये प्रश्न हो जाएगा आपका डिलीट, कोई एक ही सही होगा। पर इसका सही उत्तर दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, या कोई भी इनमें से। उसने आपको, उसने अपने आप को विदेशी बताया, वो बोला भी नहीं होगा, परिवर्तन हम कर सकते हैं, सभी नहीं है। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर बी या सी दोनों में से कोई भी, दोनों लगभग लगभग एक ही जैसे हैं। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो सही उत्तर मैंने आपको बता दिया है, इनमें से कोई भी। अगला है, दिए गए विकल्पों में से सही का चयन कर रिक्त स्थानों को भरें। अब दोस्तों यहाँ पर भरना है, और ये भरना भी इतना आसान होता नहीं है, थोड़ा भी अगर आप हल्के से थोड़ा सा सोच समझ कर करेंगे और एक नंबर दोस्तों फ्री में आपको मिल जाएगा, बिना कुछ याद करे, बिना कुछ कोई ज़्यादा मेहनत किए, इतना आसान भी होता है और गलती भी होती है जल्दी। अगर विद्यार्थी होंगे तो देश का भविष्य होगा, क्या? अगर विद्यार्थी अकलमंद होंगे तो देश का भविष्य तेज, दोस्तों ऐसा नहीं होगा। अगर विद्यार्थी निडर होंगे तो देश का भविष्य उत्साही होगा, ये भी नहीं होगा। अगर विद्यार्थी अचेत, अब बताओ अचेत हो गए विद्यार्थी। अगर विद्यार्थी आदर्शवादी होंगे तो देश का भविष्य क्या होगा दोस्तों? उज्जवल होगा। अब आया ना मजा, तो ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, पानी गए न उबरे मोती मानुष चुन। अब यहाँ पर जैसे शुरुआत से नहीं लिखा हुआ है कि रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सुन, पानी गए न उबरे मोती मानुष चुन। तो यहाँ पर फिलहाल इतना ही दिया हुआ है, पानी गए न उबरे मोती मानुष चुन। तो इसमें दोस्तों हो जाएगा श्लेष अलंकार। श्लेष अलंकार में दोस्तों क्या होता है, अर्थ यहाँ पर चिपके रहते हैं। जैसे यहाँ पर एक पानी ये है और पानी पानी दोस्तों इसमें तीन बार है, जैसे इसमें पानी पानी तीन बार है, रहीमन पानी राखी, जैसे मैंने शुरुआत से बताया। तो पानी के यहाँ पर दोस्तों तीन अर्थ इसमें होते हैं। तो यहाँ पर हो जाए दोस्तों यमक अलंकार। अगला प्रश्न है, जैसे एक पानी का अर्थ चमक का है, मतलब कि जैसे मोती के रूप में प्रयोग किया गया, दूसरा पानी का इज्जत या प्रतिष्ठा के रूप में मनुष्य की। अगला प्रश्न है, अत्याचार का फल अच्छा नहीं है, अत्याचार का फल अच्छा नहीं, यह वाक्य किस लोकोक्ति का अर्थ प्रकट करता है? जबरदस्त क्वेश्चन है दोस्तों, अत्याचार का फल अच्छा नहीं। आसपास बरसे दिल्ली पड़े तरसे, क्या बात है। तलवार का खेत हरा नहीं होता, चमकादड़ के मेहमान उल्टे लटकते हैं। <laughs> मतलब क्या बात है, चमकादड़ के मेहमान उल्टे लटकते हैं, मतलब कि चमकादड़ के मेहमान उल्टे लटकते हैं। इसमें कह सकते हैं कि जो गरीब आदमी होता है वो थोड़ा जो आओ भगत होती है मेहमान नवाजी करने में, वो थोड़ा बहुत मतलब कि उतना नहीं कर पाता है, है ना। जंगल में मोर नाचा किसने देखा? अब ये भी नहीं होगा दोस्तों, क्योंकि जंगल में मोर नाचा मतलब कि किसी ऐसी जगह तुम कोई प्रदर्शन कर रहे हो जहाँ पर कोई नहीं देख रहा है तुम्हें, जैसे कि अनुपयुक्त स्थान पर गुण प्रदर्शन ही होगा ना, क्योंकि जंगल में मोर नाचा मतलब कि सही जगह पर सही चीज़ें करनी चाहिए, ये तो होगा नहीं। और यहाँ पर होगा तो इसका सही उत्तर तलवार का खेत हरा नहीं होता, अत्याचार का फल अच्छा नहीं होता, तलवार का खेत हरा नहीं होता है। अगला प्रश्न है, लोकसभा सदस्य अपना त्याग पत्र किसको देते हैं? लोकसभा सदस्य अपना त्याग पत्र दोस्तों ये देते हैं किसको? लोकसभा अध्यक्ष को। अगर लोकसभा अध्यक्ष अपना त्याग पत्र देगा तो राष्ट्रपति को नहीं देगा। लोकसभा अध्यक्ष अपना त्याग पत्र देगा तो वो देगा दोस्तों लोकसभा के उपाध्यक्ष को। ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, किस वर्ष से भूतपूर्व संसद सदस्यों के लिए पेंशन की व्यवस्था की गई? उन्नीस सौ छिहत्तर या उन्नीस सौ अठहत्तर? दोस्तों ये की गई थी उन्नीस सौ छिहत्तर से भूतपूर्व संसद सदस्यों के लिए पेंशन की व्यवस्था लागू की गई दोस्तों उन्नीस सौ छिहत्तर से। अगला है, यदि पंचायत भंग होती है तो किस अवधि के अंतर्गत निर्वाचन होंगे? दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा छह माह। अगर पंचायत भंग होती है तो छह माह के भीतर चुनाव होंगे। अगर पंचायत का कार्यकाल माना अगर आखिरी छह माह या छह माह से थोड़ा ज़्यादा रहा है या छह माह से थोड़ा कम रहा है दोस्तों, उस समय चुनाव नहीं होंगे, तो वरना भंग होती तो छह माह के भीतर चुनाव होंगे। अगला है, निम्नलिखित में से भारत में पहला नगर निगम कहाँ स्थापित हुआ? उत्तराखंड में दोस्तों कितने नगर निगम है? तो आठ नगर निगम दोस्तों उत्तराखंड में, ये भी आपको याद रखना है। और भारत का पहला नगर निगम दोस्तों ये बना था चेन्नई में, जहाँ तक मुझे याद है सोलह सौ सतासी या कितने की डेट है, अगर गलत होगा तो बता दीजिएगा। चेन्नई बना था पहला नगर निगम, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, लोकतंत्र के विकास, लोकतंत्र विकास के लिए पंचायती राज संस्थाओं के पुनर्जीवन पर एल एम सिंघवी समिति को कब नियुक्त किया गया? ये प्रश्न आपको कुछ याद नहीं रखना है। पंचायती राज से संबंधित है दोस्तों एल एम सिंघवी समिति, यानी कि लक्ष्मी सिंघवी समिति पंचायती राज से संबंधित है। ये कब आई थी? तो ये उन्नीस सौ छियासी में आई थी, इतना ही आपको याद रखना है। इसका क्षेत्र का दोस्तों ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, भारत में स्थिर मूल्यों पर, जबरदस्त क्वेश्चन दोस्तों, ये याद रखिएगा, बड़े बड़े पेपर में आता है प्रश्न। भारत में स्थिर मूल्यों पर सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी के प्राकलन के लिए वर्तमान में आधार वर्ष है दो हजार चार पाँच दोस्तों नहीं है, ये है दो हजार ग्यारह बारह। जबरदस्त क्वेश्चन दोस्तों, भारत में स्थिर मूल्यों पर सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी के प्राकलन के लिए आधार वर्ष दो हजार ग्यारह बारह है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र भारत के सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी में जीडीपी को सर्वाधिक योगदान देता है? प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र या सभी तीनों का बराबर योगदान। दोस्तों ऐसा बराबर वाला बिल्कुल नहीं है। सबसे ज्यादा दोस्तों जो है वो है तृतीय क्षेत्र, सर्विस सेक्टर, सेवा क्षेत्र। तो ऑप्शन नंबर सी। पहले तक दोस्तों हुआ करता था प्राथमिक क्षेत्र का, अब तो बहुत घट गया, अब दोस्तों है तृतीय क्षेत्र, बिल्कुल याद रखिएगा, बनेगा एग्जाम में। अगला प्रश्न है, विश्व का एकमात्र तैरता डाकघर किस झील पर है? बाकी ये चारों झील कहाँ कहाँ हैं ये भी आपको याद होनी चाहिए। तो विश्व का दोस्तों एकमात्र तैरता डाकघर जो है दोस्तों डल झील। डल झील कहाँ है? तो जे एंड के में है डल झील।
और जैसे लोकटक झील है दोस्तों, कनिष्ठ सहायक में पूछा गया था लोकटक झील का लोकटाक, लोकताक लिखा था, लोकताक, फिर इंग्लिश में देखा है लोकटक, हिंदी में थोड़ा रहता है क्योंकि पेपर इंग्लिश में बनाते हैं ना वो लोग। तो लोकटक झील दोस्तों मणिपुर में है, महत्वपूर्ण है, तो एक नंबर के लिए बन सकता है। या इन चारों झीलें दे दी, उनके राज्यों के नाम दे दिए कि कौन सा सुमेलित नहीं है, तो कैसे भी दोस्तों प्रश्न बन सकता है। चिल्का झील उड़ीसा में है, वुलर झील जे एंड के में है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से भारत का सबसे बड़ा कंटेनर पोर्ट कौन सा है? Ennore port, Chhatrapati Shivaji port, Paradip Orissa वाला या जवाहरलाल नेहरू पोर्ट? तो दोस्तों जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह भारत का सबसे बड़ा पोर्ट है। अगला प्रश्न है, भारत एवं बांग्लादेश के मध्य विवाद किस द्वीप को लेकर है? जबरदस्त क्वेश्चन है दोस्तों, एग्जाम में बनेगा तो गलती होगी, गलती मत करेगा। व्हीलर द्वीप दोस्तों नहीं है, व्हीलर द्वीप उड़ीसा में, इसका सही उत्तर दोस्तों न्यूमूर द्वीप। भारत एवं बांग्लादेश के बीच मध्य विवाद दोस्तों न्यूमूर द्वीप को लेकर है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही उत्तर। दोस्तों ये थे आज के हमारे महत्वपूर्ण प्रश्न। बाकी मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, हो सके दोस्तों एक शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you friend, thank you so much. अपना ध्यान रखिए और तैयारी करते रहिए।